नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका Acchi Tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी गाय को भूलकर भी न खिलाएं ऐसी रोटी, वरना दुख और विपत्ति से जीवन हो जाएगा बर्बाद। दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। शास्त्रों और पुराणों में गाय को पूजनीय स्थान दिया गया है। यही कारण है कि गाय को गौमाता कहकर भी पुकारा जाता है। प्राणी जगत का गाय ही एकमात्र पशु है जिसमें तैंतीस हजार देवी देवताओं का वास होता है। गाय का दूध जितना अधिक स्वास्थ्यवर्धक है उतना शायद ही किसी पशु का दूध लाभदायक है। इसके अतिरिक्त गाय के पंचगव्य का भी विशेष है। धार्मिक पूजा में भी पंचगव्य का प्रयोग किया जाता है। इतना ही नहीं, गोमूत्र और गोबर से विभिन्न प्रकार के कीटनाशक का प्रयोग होता है। गाय को रोटी खिलाने का धार्मिक कारण सनातन धर्म में गाय को लक्ष्मी स्वरूप भी माना गया है। इसलिए ऐसा कहा जाता है कि गाय की सेवा करने से घर परिवार सुखी संपन्न रहता है। हिंदू मान्यता के अनुसार जिस घर में गाय की सेवा निस्वार्थ भाव से की जाती है उस घर में सदैव लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। इतना ही नहीं, जिस घर में गाय की सेवा होती है वहां अचानक किसी भी प्रकार की विघ्न बाधाएं नहीं पनप पाती हैं। शहरी परिवेश के कारण गाय को पालना तो संभव नहीं होता है, लेकिन इससे जुड़ी कुछ मान्यताओं का पालन लोग अवश्य करते हैं। शास्त्रीय मान्यता के अनुसार शहरों में गाय को रोटी खिलाई जाती है, लेकिन आजकल गाय को रोटी खिलने का प्रचलन बदल गया है। बदलते प्रचलन में कई बार बड़ी भूल हो जाती है जो कि बेहद अशुभ है। गाय को रोटी खिलने में रखे इन बातों का ध्यान नित्य गाय को रोटी खिलाना हर एक दृष्टिकोण से शुभ माना जाता है, लेकिन आजकल इसका तरीका बदल गया है जो कि बेहद अशुभ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार गाय को रोटी खिलाने में कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। प्रायः लोग गाय के लिए रोटी तो रखते हैं, लेकिन समय से इसे खिला नहीं पाते हैं। कई बार तो गाय के निमित्त रखी गई रोटी दो या तीन दिन के बाद खिलाई जाती है। गाय के लिए रखी गई रोटी को जब कुछ दोनों के अंतराल के बाद खिलाई जाती है तो ऐसी स्थिति में घर में बदहाली, दुख और विपत्ति का साया मंडराने लगता है। ऐसी स्थिति में यह सदैव ध्यान रखना चाहिए कि गाय को खिलाने के लिए जो रोटी रखी गई है वह बासी ना हो। साथ ही यह भी ध्यान रखना चाहिए कि गाय को बासी रोटी खिलाना उनका अपमान करना है। गाय का अपमान करना परिवार में विपत्ति लाता है। इसलिए यदि आप भी ऐसा काम करते हैं तो आज ही इस आदत को बदल डालें। गाय को रोटी खिलाने के फायदेमंद। हिंदू शास्त्रों के अनुसार गाय के अंदर सभी देवी देवताओं का वास माना जाता है। अगर आप सुबह सबसे पहली रोटी गाय को खिलाते हैं तो आपको सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। टू।
गाय को गुरु के साथ भी जोड़ा गया है, इसलिए मान्यता है कि गुरुवार के दिन गाय को हल्दी की रोटी खिलाने से धन, संपत्ति और सुख में वृद्धि होती है। दुष्ट ग्रह भी शांत रहते हैं। थ्री, जो लोग मानसिक परेशान रहते हैं वो गाय को मीठी रोटी खिलाएं। ऐसा करने से शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है और शरीर की सभी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है। फोर, अगर आपको लगता है कि आपके सभी ग्रह खराब स्थिति में हैं तो आपको गाय को प्रतिदिन रोटी खिलानी चाहिए। ऐसा करने से आपको सभी ग्रहों के शुभ फल प्राप्त होने लगेंगे। फाइव, अगर को आपकी कोई इच्छा काफी समय से पूरी नहीं हुई है तो आप प्रतिदिन गाय को रोटी खिलाएं। ऐसा करने से आपकी वह इच्छा जल्द ही पूर्ण हो जाएगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।